अज हम लोग ईञ्ध्य अधाम आए हुए हैं यहां से हम लोग राम ज्योति लेकरके जाएंगे काशीं वहां घर-घर में राम ज्योती मेंzaraj जाएगी 22 अरिकों प्राणस पिष्ठा है तब तक यह ज्योति कождवाई जाएगी और 22 अरीको को मिटाने के लिए यह राम जुति काम हैंगी कि हर वर्ग हर धर्म हर जाती हर समुदाइब हर पंथ के लोगों को रूराम प्राणपरतिष्ठा का महसो का आननद उठाना चाहिए और उसको महसो की रूप मनाना चाहिए क्योंकि भगवान श्रीराम वो सब के पूर्वज है चाहे वह बहुत ही इसाथ के साथ मनाःजा हर वर्ग के लोग इसको बहुत ही उस्सावर उनलास के साथ मनाए है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जी जो नफरत पहलाने का काम करते हैं और जिनको यह लगता है कि बाबर से उनका रिष्टा था मगर हम लोगों का यह मानना है कि हमारे पूरवज भवगाश्राम से मिलता है इसके पहले भी आतंकियों ने धंकि दी हम लोग इन खोकली धंकियों से यह कश्ड़ेंगी हैं क्योंकि यह वह कंजोर और कायर लोग है जो सिर्फ धंकी देखरकर डरा धंका करके अप्लान धरम की दुकान चलाते हैं वह बहुत ही हम लोगों को खुशी है कि इतने सालों के भाद भगवाश्राम अपने बार विराजमान हो रहे हैं कि इसकी पहले वो नको अफ्वके आधे जब वो टेंट में विराज मान थे तब ही हम लोगों के था दर्शन लोगों बहुत कष्ट हुआ है जो पूरी क्रिश्टि को चला रहा है आज वो टेंट में है और आज भग्वाश राम का भव्य मंदिर भर रहा है इसके लिए हम लोग बहुत ही ख देश देना चाहते हैं कि हम अपनी भारत के रहने वाले लोग हम अपनी पूजा पदती हमने जरूर बदल दी मगर हमने अपने पूर्वजों को नहीं बदला है बहुत सारे इंडोनेशिया जैसा देश जहां कि लोग मुस्लिम हैं होने के पाउजुद उनका जो संस्कृति है तो एक बाहरत के लोग चाहे किसी भी पूजा बदती को मानने वाले हों। उनके पूर्वजों को हम बदले अगर अपने हैं प्रुजों को रहेंता आधो यहふふ inn छा गिक और यह वह ऐस ? की आगर बहुती को बदलने की कोशिश नहीं की उन्होंकि वहा की संसक्र्थ को जब्द करना है वहां की संस्कृति को बदलना है तो अपने उनको अपना पूरोज मानना ही है